नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रवीण है और मैं मेरा एक ख़ास इम्पोर्टेंट वीडियो आपके लिए आज शेयर कर रहा हूँ। कई बार लोग हमें सवाल पूछते हैं कि सर ये e world में आईडी लॉगिन कैसे करें, मतलब खुद का आईडी लॉगिन करना नहीं आता। अभी तो हमने DXN रजिस्ट्रेशन तो कर लिया है, ज्वाइनिंग तो हो गया है, बट हम अपना खुद का लॉगिन आईडी पासवर्ड कैसे क्रिएट करें। तो एक स्मॉल वीडियो मैं आपके लिए यहाँ बनाना चाहता हूँ। तो मैं मेरे मोबाइल के डायरेक्टली स्क्रीन पर हूँ। तो सबसे लिए सब इसके लिए आपको चाहिए आपके मोबाइल में क्रोम या फिर कोई भी ब्राउज़र। हम हमेशा क्रोम इस्तेमाल करते हैं तो हम क्रोम में चले जाते हैं। चलिए हम क्रोम में लेकर जाते हैं आपको। ये मेरा क्रोम ओपन हो रहा है। सबसे पहले आपको क्रोम में यहाँ पे लिखना है D X N E world, D X N E world. यह मैंने D X N E world लिखा। तो D X N E world लिखने के बाद जो पहला जो आपको वेब लिंक दिखता है इसी के ऊपर आप क्लिक करें, D X N E world. अब देखिए ये वेबसाइट का पेज ओपन हो गया। यहाँ पे आप कई सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं अगर कोई वेबसाइट के बारे में। अब तक तो हमने लॉगिन नहीं किया है, बट ये मलेशिया का सर्वर पे जो इंटरनेशनल लेवल का जो DXN का वेबसाइट है ये आपके सामने ओपन हुआ है। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डायरेक्टली पेज पर ओपन के लिए मिलती है। हम क्या-क्या देख सकते हैं देखेंगे यहाँ पे हम कौन-कौन सा नया प्रोडक्ट और जो लॉन्चिंग हो रहा है, हाईलाइट्स देख सकते हैं, न्यू प्रोडक्ट हब देख सकते हैं, वीडियो का यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन मिला है, प्रोडक्ट वीडियो आप देख सकते हैं। फिर आप how to start business, D X N E life, ये मतलब ये आपके लिए एक न्यूज़ लेटर मैगजीन का पेज ओपन हो जाता है। इंटरनेशनल ब्रांचेस DXN की वर्ल्ड वाइड ब्रांचेस कहाँ कहाँ पे हुए, तो अब तक तो 80 ब्रांचेस DXN की खुद की है और 200 कंट्रीज़ में DXN प्रोडक्ट मुहैया कराती है। यहाँ पे हम वेब कॉन्फ्रेंस यानी हम इंटरनेशनल बिजनेस करना चाहते हैं तो ये एक ऑनलाइन बिजनेस कॉन्फ्रेंस के लिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। तो चलिए मित्रों, सबसे पहले हम आपको आज सिखाते हैं कि अब आपने डिस्ट्रीब्यूटर आईडी तो बना दिया, अब हम करें इसको लॉगिन। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो मेनू बार दिखता है ये डैशबोर्ड पे ही आता है, तो मेनू पे क्लिक करिए और यहाँ पे लॉगिन बटन दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा, distributor login, welcome to DXN distributor. ये आपको बताता है क्या, यहाँ पे अगर आपने पहले कभी लॉगिन किया होता है तो आपको डायरेक्ट अपना आईडी नंबर और लॉगिन कर कर आगे चलने सकते हैं। लेकिन कुछ लोगों को ये पता ही नहीं कि ये वेबसाइट है और इसके ऊपर हम लॉगिन करके कुछ ज़्यादा इनकी जानकारी देख सकते हैं। यस, तो अभी हम दिखाएंगे आपको यहाँ पे कैसे लॉगिन करना है। तो सबसे पहले अगर पहली बार इस पेज पर अगर आप आए हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे फर्स्ट टाइम लॉगिन में। तो यहाँ पे हम जा रहे हैं, देखिए first time login, first time login में आप क्लिक करिए। ये इसलिए लिए है कि जो पहली बार लॉगिन करते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट टाइम लॉगिन, फिर आपको यहाँ पे डालना है डिस्ट्रीब्यूटर कोड। तो डिस्ट्रीब्यूटर कोड यहाँ पे डालना ज़रूरी है, जैसे कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर कोड यहाँ पे आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटर कोड आप जब यहाँ पे इन्फॉर्म कर रहे हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर कोड आपने यहाँ पे डाल दिया।
ज़ीरो, एक मेरा ही डाल देता हूँ, या कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर कोड लेते हैं, चलो कोई भी लेते हैं, एक एग्जांपल के लिए मैं कुछ भी डाल देता हूँ, कोई भी डाल दिया मैंने। तो सबसे पहले देखो ये डिस्ट्रीब्यूटर कोड आपने सही से डालना है। अब ये बताएगा डिस्ट्रीब्यूटर कोड ऑलरेडी एक्टिवेटेड, इसका मतलब क्या है, जो मैंने डिस्ट्रीब्यूटर कोड इस्तेमाल किया था वो ऑलरेडी किसी का है, आप अपना आईडी डालना है। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम लॉगिन पे जाइए, यहाँ पे आप अपना आईडी डाल दीजिए। अब आपका आईडी मान लो कोई एट सेवन ज़ीरो ऐसा कुछ निकल जाएगा, ऐसा आप ऐसा आईडी डाल सकते हैं। तो चलिए मैं आपके आगे को इन्फॉर्मेशन डायरेक्टली ऐसे ही बताता हूँ, समझ में आ जाएगा आपको इससे भी, क्योंकि हम किसी को डायरेक्टली, ये तो एक फुल प्रूफ सिस्टम है, तो मैं आपको बताता हूँ, आप समझ लीजिए क्या क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको आईडी डालना है आपका, जो आपने अभी बनाया था, डिस्ट्रीब्यूटर आईडी बोलते हैं। तो मेंबरशिप आईडी यहाँ पे डालने के बाद कंफर्म करते हैं। कंफर्म करने के बाद यह सिस्टम आपको पूछता है कि आपका अपलाइन यानी आपका स्पॉन्सर आईडी क्या है, तो आप स्पॉन्सर आईडी भी डाल सकते हैं। यह पूछता है आपको आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, ये आपका वेरीफाई करता है कि आप ही है क्या, तो आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालते हैं। फिर ये बताएगा आपको कि आप अपना ईमेल आईडी लिखिए यहाँ पे। अगर आपने ईमेल आईडी कंपनी की फॉर्म सबमिट करते वक्त ईमेल आईडी फॉर्म पर सबमिट की थी, लिख कर दी थी, तो वही ईमेल आईडी इस्तेमाल करें। अगर आपने कोई डाटा में एंट्री में पहले कभी भी मेंबरशिप फॉर्म साइन अप करते वक्त ईमेल आईडी नहीं दिया था, तो आप डायरेक्टली यहाँ पे अपना पहली बार ईमेल आईडी अपलोड कर दीजिए। तो ईमेल आईडी जैसे आप लिख देते हो और फिर आप इसके बाद एक कैप्चा बोलते हैं इसको, यानी एक सिक्योरिटी कोड, कि आप रोबोट नहीं हैं, आप खुद एक ह्यूमन बीइंग हो, तो वो रोबोट के ऊपर आपको कुछ नंबर्स या अंक डालने हैं तो आप उसको वेरीफाई करते हैं। उसके बाद आप सबमिट करने के बाद यहाँ से सीधे से सीधा आपको एक वेरिफिकेशन कोड आपने जो ईमेल आईडी लिख कर दिया था उस ईमेल आईडी पे चला जाएगा। इसको डिटेक्ट करते हैं, डिटेक्ट मतलब एक वेरीफाई करता है कि हाँ आप ही है क्या, तो आपकी ईमेल आईडी पे जाएगा ये रजिस्ट्रेशन कोड, वेरिफिकेशन कोड। इस कोड को आप अपनी ईमेल आईडी से ओपन कर लीजिए दूसरी विंडो में। दूसरी विंडो में जाकर आप अपना ईमेल आईडी ऐसे देखो, ये दूसरी विंडो ऐसे ओपन हो जाती है, या फिर मैं इसे बाहर निकल कर डायरेक्टली यहाँ पे ईमेल पे जा सकता हूँ। तो दूसरी विंडो में जाकर आप अपना ईमेल आईडी ओपन कर लीजिए। ईमेल आईडी में आपको वो जो वेरिफिकेशन कोड मिल जाएगा, वो वेरिफिकेशन कोड लेकर यहाँ पे आइए और फिर अपना वेरिफिकेशन कोड डाल दीजिए यहाँ पे। और वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद ये सिस्टम आपको पूछेगा कि चलिए आप अपना पासवर्ड जनरेट कर लीजिए। अब पासवर्ड जनरेट करते वक्त कई बार लोग ये गलतियाँ करते हैं दोस्तों। पासवर्ड जब बनाते हैं तो पासवर्ड बनाते वक्त कुछ लोग बहुत आसान पासवर्ड लिख देते हैं, जैसे मेरा नाम प्रवीण है तो प्रवीण लिख दिया, तो ये पासवर्ड यहाँ पे लेता नहीं है। कुछ लोग कुछ नंबर्स डाल देते हैं तो ये पासवर्ड यहाँ लेता नहीं है। इसके लिए आपके पास चाहिए एट डिजिट का पासवर्ड।
पहले चाहिए आपको कोई लोअर केस, अपर केस और कुछ अंक। तो यहाँ पे आप कुछ अंक, चार अंक इस्तेमाल कर सकते हैं, चार डिजिट इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चार अल्फ़ाबेट इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें एक लोअर केस और एक अपर केस ज़रूर होना चाहिए, एक कैपिटल लेटर और एक स्मॉल लेटर। ऐसा ही आठ अक्षरों का, आठ वर्ड्स का आपका पासवर्ड यहाँ पे हेल्दी पासवर्ड माना जाता है और ये कंसिडर भी किया जाता है। इस पासवर्ड को आप अपने मोबाइल में, व्हाट्सएप में कहीं पे जाके सेव कर लीजिए, आप अपने पास डायरी में नोट करके रख दीजिए। अब जैसे आपका पासवर्ड बन जाता है तो फिर आप यहाँ से बाहर आकर आप डायरेक्टली ये होम पेज पर आकर यहाँ पे फिर से डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लिख दीजिए और फिर नीचे आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए, हो गया आपका। और फिर सिक्योरिटी कोड यानी इसको कैप्चा 2294 लिख रहा है, कुछ भी नंबर्स आएंगे, आप एक रोबोट नहीं हो, ह्यूमन भी हो, ये फिर से आपको सिक्योरिटी कोड डालना है और लॉगिन पे क्लिक कर देना है, राइट। तो जैसे आप इसी तरीके से आप लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए ये वीडियो इतना ही, जहाँ पर आप कम से कम इस वेबसाइट में डिस्ट्रीब्यूटर बनने के बाद एक DXN का आईडी नंबर आपका बनने के बाद का पहला काम आपको ये करना चाहिए, लॉगिन करना सीखना है। तो लॉगिन करने के लिए मैंने ये वीडियो आपको बना दिया है। यहाँ तक आपके लिए मैं ये वीडियो मैं रोक देता हूँ। अगला वीडियो में हम अगली टॉपिक और अगली बारे में जानकारी ले लेंगे। तो आज तक आज तक के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और हमारी कोशिश आपको सही में पसंद आ रही है तो लाइक बटन दबा दीजिए और अपने अपने लोगों को शेयर कर दीजिए। ये वीडियो आप किसी को भी शेयर कर दीजिए ताकि आप सभी लोगों को, सभी DXN के एंटायर फैमिली के सभी डिस्ट्रीब्यूटर की मदद कर सकें। उनको भी उनका खुद का लॉगिन आईडी जनरेट करने को आना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में सब कुछ ऑनलाइन, ऑनलाइन ज्वाइनिंग करना सीखना है, ऑनलाइन डिलीवरी करना सीखना है, ऑनलाइन फॉर्म भरना सीखना है, ऑनलाइन ही प्रोडक्ट जनरेट करना है, ऑनलाइन ही रिक्रूटमेंट करना है, सब कुछ ऑनलाइन इस वेबसाइट पे ही हो जाएगा। तो इसमें लॉगिन सभी डिस्ट्रीब्यूटर करें, ठीक है। आज तक के लिए बस आपके लिए इतना ही जानकारी। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में। आप इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और लाइक तो ज़रूर करके दे जाइए। और घंटा आपको जो बेल आइकॉन दिया है वो ज़रूर इसको क्लिक करना है, ताकि अगली बार इस तरह की कुछ अच्छी जानकारी अगर हम डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए भेज रहे हैं तो वह आप तक तुरंत पहुंच जाए। So thank you very much. Go ahead. Thank you. Go millionaire.